Good morning, good morning, good morning everyone. जल्दी से आ जाओ, मुझे बताओ ऑडियो वीडियो, वीडियो ऑडियो जो है आपको जो है क्लियर है या नहीं, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए क्या ऑडियो वीडियो जो है सब कुछ बेस्ट है या नहीं। हाँ जी, अब मैं खुद को देख पा रहा हूँ। जल्दी से अपनी अटेंडेंस दे दो, कौन कौन आ चुका है दोस्त, कौन कौन आ चुका है, जल्दी से अपनी अटेंडेंस दे दी जाए। Good morning, good morning, good morning everyone, जल्दी से अटेंडेंस दे दो अपनी अपनी। क्या मेरी ऑडियो वीडियो जो है प्रॉपरली आपको जो है सुनाई दे रही है, नहीं दे रही? ऑडियो वीडियो जो है क्लियरली विजिबल है, कुछ दिक्कत परेशानी तो नहीं आ रही है? जल्दी से बता दिया जाए। Good morning, good morning, good morning everyone. कौन कौन प्रेजेंट है जल्दी से बता दिया जाए। I can see Suraj, Priyanka, Supriya, Rashi, Nikita, Gitanjali, Vaishnavi, Nisha, okay, Neha, that's great, that's great. जल्दी से अपनी अपनी अटेंडेंस दे दो ताकि सर हम आज का जो है माहौल बना सके और अपने आगे का सफर जो है शुरू कर सके। कल का मैं पहले रिवाइज करवा दूंगा, चिंता ना करना। कल हमने क्या किया था, बोले सर कल का हम जो है सेशन ही देख पाए, अब क्या करें। तो अननोन रोस्ट भी हमारे साथ है, अननोन रोस्ट हमको पता नहीं है ये कौन से रोस्ट है, इसलिए इनने नाम शायद अननोन रोस्ट रखा होगा। हेमाश्री, गगनप्रीत, कोमल गुर्जर, ये सर गए तो गए कहाँ? <laughs> जल्दी से जल्दी से अपनी अपनी अटेंडेंस दे दो दोस्त, बिकॉज आज अपना माहौल बदलने वाला है, बहुत अच्छे से जो है हम पढ़ाई करने वाले हैं। ओके सर मैं कल लाइव नहीं थी बट मैं जो है, ओहो रहने दो इसको छोड़ो, लाइव नहीं थी बट मैं रिकॉर्डिंग देख ली हूँ सर। ठीक है चलो बढ़िया बढ़िया बढ़िया। C A Prabhjeet Kaur present, that's great, that's great. एक बार ग्रुप पर जल्दी से मैसेज करके आ जाओ दोस्त, ताकि हमारे सारे जो मित्र हैं, मित्र मंडल जो है अपना आ जाए और हम आगे का सफर आज का जो है शुरू कर दें, आगे का हमारा सफर जो है शुरू कर दें। क्या सब रेडी है? सब रेडी स्टडी गो है? यस सर, सब रेडी स्टडी गो है। ओके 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 ओके, जल्दी से आ जाओ, we are live. Okay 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 okay, ठीक है। आज का हम सर सफर इसी बात पर जो है शुरुआत करते हैं। आपका वन शॉट कैसा चल रहा है? बढ़िया चल रहा है वन शॉट? जून वालों वन शॉट बढ़िया चल रहा है आपका? आपके जो बचे हुए वन शॉट के जो सेशंस हैं वो जल्दी आ जाएंगे, तो चिंता करने वाली कोई बात नहीं। बोले सर वन शॉट कब आएगा, जून वालों को भूल गए हो क्या?
ऐसा वैसा ऐसा वैसा कुछ नहीं सोचना है। बोले सर जून वालों को भूल गए, ऐसा कुछ नहीं सोचना है, मैं आपके साथ हूँ, अभी भी हमेशा साथ रहूंगा, चिंता नहीं करना। आखिरी पल तक हम जो है मैराथन्स और ये सब करने वाले हैं, तो ऐसा नहीं सोचना बोले सर अब हमारा क्या होगा, आप तो जो है अब दिसंबर वालों को ही पढ़ाओगे, ऐसा वैसा नहीं सोचना। मैंने कुछ मैसेजेस वगैरह पढ़े थे, ठीक है, और मैं ऐसा भी अभी ट्राई कर रहा हूँ कि आपके लिए ना एक आ, मेगा मैराथन काइंड ऑफ जो है जून वालों के लिए जो एस्टेब्लिश करूँ, दिसंबर वालों तुम्हारे लिए भी ये सारी चीज़ें होंगी, बट अभी सर जो है बेसिक से चीज़ें शुरुआत करते हैं तो मज़ा आएगा। मतलब अराउंड मैं प्लान कर रहा हूँ कि सेवन टू एट आवर्स में, सेवन टू एट आवर्स में कंप्लीट इकोनॉमिक्स जो है आपको एक वीडियो दे दूँ, केवल सात आठ घंटे की केवल एक वीडियो मिल जाए और आपका पूरा का पूरा इकोनॉमिक्स उसमें जो है रिवाइज हो जाए, ऐसा मैं जो है कुछ कुछ प्लान कर रहा हूँ। और वो हम कोशिश करेंगे कि उसको ना मैं प्रीमियर कर दूँ, ठीक है, रिकॉर्ड करके पूरा प्रीमियर कर दूं ताकि उसको थोड़ा सा स्पीड में भी हो जाए, नेटवर्क वगैरह की प्रॉब्लम ना आए, और जो है फटाफट आप जो है उसका लाइव देख लो, प्रीमियर वर्जन देख लो, और बाद में उसको रिकॉर्डिंग जितनी इच्छा है, जितनी बार देखना चाहो उतनी बार देख सको, ठीक है। ऐसा मैं सोच रहा हूँ। मतलब जैसे अगर अभी सिलेबस आठ घंटे में खत्म हो रहा होगा आपका, तो वो अराउंड छः सात घंटे में ऐसा करके खत्म करने की हम कोशिश करेंगे, ठीक है। तो चिंता ना करना, सारी चीज़ें मैंने प्लान कर रखी है, कैसे होगी कब होगी सब मैं करवा दूंगा, ऐसा कुछ चिंता वाली कोई बात नहीं है। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल सर, सब समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है जल्दी से बताइए। बात बात सर ठीक है, हाँ बीसी के भी जो है पूरा उसके साथ ही मैं लूंगा, चिंता नहीं करना, बीसी के भी पूरा रिवाइज करवा दूंगा, अभी चिंता मत करना। जो अभी पोर्शन तुमको ऑलरेडी दे रखा हूं ना मैं, जो पोर्शन ऑलरेडी मैं दे रखा हूं ना, उसको अभी अच्छे से करने पर ध्यान दो, उसको जो है अपने को बेस्ट तरीके से करना है और टाइमली खत्म करना है, बस ये जो है तुम्हारे दिमाग में होना चाहिए, इसके अलावा कुछ भी नहीं होना चाहिए अभी के लिए। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है जल्दी से बताइए। बात समझ में आ रही है? ठीक है सर, ठीक है। क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह भी है, आईसीआई मैट के जो स्टडी हमने ऑलरेडी दो दो चैप्टर्स के पूरे पूरे एमसीक्यू कर रखे हैं, बाकी के चैप्टर्स के भी हम साथ में कर लेंगे, चिंता नहीं करना। बट खुद भी वो प्रैक्टिस करो, जो डाउट्स होगा वो तो मैं ले ही रहा हूँ। समझ में आ रहा है? बिल्कुल बिल्कुल, कोई बात नहीं है, वन शॉट सबके लिए है भैया। वन शॉट तुमको नहीं समझ में आया तो मेरी बात की बात, नोट्स निकाल लेना, प्रिंट करवा लेना, बस तुमको नोट्स जो है प्रिंट करवा के रखना, बस इतनी सी मेरी बात मान लेना, नोट्स तुमको पहले से प्रिंट करवा के रखना। बात सबको समझ में आ रही है? अगर ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है, क्लियर है और तुम मेरा साथ दोगे इस पूरी राह में, तो जल्दी से एक वीडियो पर लाइक कर दिया जाए ताकि मुझे एक इंडिकेशन मिल जाए कि ऑडियो वीडियो नेटवर्क वाईफाई सब कुछ क्लियर है और हम आगे बढ़ सकते हैं, हम जो है आगे बढ़ सकते हैं। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल समझ में आ रही है सर, ठीक है। हम आगे जो सफर अब शुरू करते हैं, अब आगे का हम सफर शुरू कर सकते हैं।
सबसे पहली बात, बिल्कुल वन शॉट सफिशिएंट है, तुमको कुछ भी करने की जीवन में जरूरत ही नहीं है। देखो हमने कल क्या क्या पढ़ा था सर, हमने कल क्या क्या पढ़ा था सर, हमने कल पढ़ा था सबसे पहले कि भाई इकोनॉमिक्स के लिए जून वालों के लिए sir one shot revision series मैंने ऑलरेडी डाल रखी है, तो वो जाके प्लीज उसको देख ले, ठीक है। स्टार्टिंग वाला लेक्चर और एंडिंग वाला लेक्चर जो कि बहुत बेसिक वाले हैं, छोटू छोटू से चैप्टर्स है, कोई इतना ज्यादा दम वाली बात नहीं, वो मैं करवा दूंगा, उसकी चिंता नहीं करना। और ये जो अभी फुल लेंथ जो हम क्लास ले रहे हैं, जो हम फुल लेंथ क्लास ले रहे हैं, जो हम फुल लेंथ क्लास ले रहे हैं, इसमें वही पोर्शन आपका कवर हो रहा है, इसमें वही आपका पोर्शन कवर हो रहा है जो कि वन शॉट में नहीं हुआ हुआ है, जो वन शॉट में नहीं हुआ है, तो चिंता करने वाली ऐसी कोई बात नहीं है। जो दिसंबर वाले स्टूडेंट्स हैं, जो दिसंबर वाले स्टूडेंट्स अभी हमको करंटली देख रहे हैं, उनके लिए जो लेक्चर्स हैं फुली अमेंडेड रहेंगे, फुल स्टडी मैट का कवरेज होने वाला है, क्वेश्चन प्रैक्टिस वगैरह भी जबरदस्त होगी, चिंता करने वाली कोई बात नहीं है। सर कल हमने पढ़ा था कि यार अपना इकोनॉमिक्स जो है उसमें हम 90 प्लस इसलिए टारगेट करना चाहते हैं बिकॉज हमको ओवरऑल 300 350 प्लस जाना है। लॉ और मैथ्स कभी कभी धोखा देते हैं, लेकिन अगर हमने इकोनॉमिक्स bck को अच्छा स्ट्रॉन्ग बनाया तो हमको जो है बड़ा स्कोर खड़ा करने से कोई नहीं रोक सकता। बात समझ में आ रही? बिल्कुल समझ में आ रही है सर। सर स्टडी मटेरियल बहुत वास्ट है, इसलिए तुम्हारे भाई ने समराइज नोट्स दे रखे होंगे, सबने जो है समराइज नोट्स का प्रिंट निकाल लिया। जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में बता दो कि तुमने प्रिंट निकाला है या नहीं निकाला है। जल्दी से एक बार चैट बॉक्स में बता दिया जाए क्या तुम लोगों ने प्रिंट निकाला है या नहीं निकाला है अभी तक। उस समराइज नोट्स को तुम वन शॉट के साथ लगा सकते हो और अपना काम जो है खत्म कर सकते हो। ca foundation में भैया आपको कंसिस्टेंट रहना बहुत जरूरी है। आपको ऐसा लगेगा कि यार क्लास ट्वेल्थ जैसा ही है, ठीक है, धीरे धीरे हो जाएगा, पास हो जाएंगे, लेकिन नहीं, कभी भी तुमको जो है धोखा दे सकता है, ऐसा काम नहीं करना। दूसरा, वन एडुकेटर के साथ स्टिक रहना, एक सब्जेक्ट के लिए एक एडुकेटर अगर तुमको समझ में आ रहा है तो उन्हीं के साथ जो है पूरा सब्जेक्ट खत्म करना। ऐसा नहीं करना इधर भी दौड़ रहे हैं उधर भी दौड़ रहे हैं, उससे तुम खुद का नुकसान कर लोगे और फिर आखिरी में खुद को कोसोगे, उससे कोई मतलब नहीं निकलेगा मेरे भाई। सर हमको क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी भी बहुत जरूरी है। अगर मैथ्स के सारे कॉन्सेप्ट तुमने देख लिए हैं, अगर तुमको अकाउंट्स पूरा आता है या फिर लॉ का पूरा जो है तुमको फंडामेंटली क्लियर है, इकोनॉमिक्स तुमको जो है कॉन्सेप्ट ज्यादा बढ़िया तरीके से समझ में आते हैं, लेकिन अगर तुमने क्वेश्चन प्रैक्टिस नहीं किया तो I am very my I am very sorry my friend, but तुम खुद के पैरों पर कुल्हाड़ी मार रहे होगे, जो कि तुमको बिल्कुल नहीं करना। ये P Y Q, R T P, M T P केवल दिखाने के लिए नहीं होती, इसको प्रैक्टिस भी करना होता है। उसके सेशंस लूंगा मैं, चिंता ना करना। रिविजन्स, मल्टीपल रिविजन्स करने, तभी जाके हम जो है जो है पास हो सकते हैं अच्छे नंबर से। अब बात आई थी सर हमारे इंट्रोडक्शन वाले चैप्टर में, जो कि वन शॉट में क्लियर नहीं है। इस सब्जेक्ट का नाम क्या है दोस्त? इस सब्जेक्ट का नाम क्या है सर? इस सब्जेक्ट का प्यारा सा नाम है सर, प्यारा सा नाम क्या है बताइए ना एक बार, सब बोलिए sir. Business economics, business economics इस सब्जेक्ट का सर प्यारा सा नाम है, चुन्नू सा नाम है, मुन्नू सा नाम है। जिसने कल का लेक्चर नहीं देखा वो भी आज वेलकम है जी, उसको सबको समझ में आएगा, चिंता करने वाली कोई बात नहीं। जिसने अभी तक, जिसने अभी तक मेरे नोट्स का जो है फोटोकॉपी नहीं निकाला है, जो कि वन शॉट सीरीज के साथ मैं अटैच कर देता हूं, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप इस वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार चेक करोगे ना, एक बार इस वीडियो का भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करोगे ना, तो आप देखो इसमें टेलीग्राम के लिंक है, मेगा रिवीजन सीरीज के लिंक है, इसमें इकोनॉमिक्स नोट्स के रिवीजन के लिंक है, तो सारे लिंक्स है भाई, मेरे बात सुन तो इसमें सब लिंक्स है, तो एक बार ये session खत्म हो जाए ना, उसके बाद वो लिंक्स चेकआउट करना, तुमको जो है पूरी दुनिया का आनंद मिल जाएगा, ठीक है, पूरी दुनिया का आनंद मिल जाएगा, कोई कहीं पर देखने वाली बात ही नहीं है। बात समझ में आ रही है? सब कुछ बंदोबस्त कर रखा है तुम्हारे भाई ने, बस तुमको विश्वास करने की जरूरत है, ठीक है। ओके सर, बिल्कुल सब कुछ मिल जाएगा, ऐसा नहीं करना मैं तो फोमो में फील कर रहा हूँ। सर फोमो क्या होता है? फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि भैया यार मुझे तो याद ही नहीं है सर, मेरे पास नोट्स नहीं है, मैंने वन शॉट नहीं देखा। अरे सब देख लेगा, ठीक है, चिल कर बॉस, ठीक है। सबसे पहले इस प्यारे से सब्जेक्ट का नाम क्या है सर? ये एमसीक्यू में आ सकता है जून वालों भी और दिसंबर वालों भी। क्या बिजनेस इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होता है सर? बिजनेस इकोनॉमिक्स, बिजनेस मतलब समझते हो, trading of goods and services, जिससे हमारी ह्यूमन वांट सेटिस्फाई होती है। एक चीज को देना और मनी सामने से लेना, दूसरों का प्रॉब्लम सॉल्व करना कि भैया यार बॉटल है, भैया पानी कैसे ऐसा पीते थे, ये बॉटल बना दी, अब लोग इसमें पानी पिएंगे। ये कैलकुलेटर है, लोग, लोगों का दिमाग इतना तेज नहीं चलता था, मैथ्स में पहले ही दिक्कत आती ca foundation, तो भैया कैलकुलेटर बना दिया, कैलकुलेटर लेकर जाना और अपना चीजें सॉल्व करना, ठीक है। टिफिन है, बोले टिफिन, टिफिन बना दिया, बोले इसमें खाना खाना करके, ये प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया, हाईलाइट दे दिया भैया, हाईलाइटर दे दिया, प्रॉब्लम सॉल्व करना, इसको बिजनेस बोलते हैं, इसको बिजनेस बोलते हैं। और सर इकोनॉमिक्स, सर इकोनॉमिक्स, अब सर जो बिजनेस है, सर जो हमारा बिजनेस है, क्या वो दुनिया की हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? मेरे को बताओ, क्या बिजनेस दुनिया की हर प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता है? सर नहीं कर सकता। क्यों सर? इकोनॉमिक्स में हम पढ़ते हैं कि भैया हमारी जो ह्यूमन वांट्स है सर, हमारी जो ह्यूमन वांट्स है सर वो अनलिमिटेड है। आय हाय आय हाय सर, ह्यूमन वांट्स अनलिमिटेड है, और हमारी सर रिसोर्सेज ना, रिसोर्सेस सर वो लिमिटेड है, चाहे वो टाइम हो जाए, चाहे वो मनी हो जाए, चाहे वो रिसोर्सेज हो जाए, सर वो लिमिटेड है। इसीलिए तो सर हम क्या पढ़ते हैं, इसीलिए मेरे को बताओ मेरे दोस्तों, इसीलिए तो हम क्या पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं सर हम? सर हम इसीलिए इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं सर, इसीलिए इकोनॉमिक्स पढ़ते हैं, और आज हम यहाँ पर बैठे हुए हैं। इसीलिए बिजनेस इकोनॉमिक्स का नाम बना कि बिजनेस प्रॉब्लम तो सॉल्व करेगा मेरे भाई, बिजनेस प्रॉब्लम तो सॉल्व करेगा, गुड्स एंड सर्विसेज तो पूरी इकोनॉमी को देगा, क्या वो तमाम गुड्स एंड सर्विसेज दे पाएगा? नहीं दे पाएगा सर। इसीलिए इकोनॉमिक्स है कि वो जो अनलिमिटेड वांट्स है, जो हमारी इच्छाएं हैं, जिसको हम सब एक साथ पूरा नहीं कर सकते, उनको पूरा करने के लिए इकोनॉमिक्स बना हुआ है। सर ये इकोनॉमिक्स का वर्ड कहां से डिराइव हुआ है? सर ये इकोनॉमिक्स का वर्ड डिराइव हुआ है ग्रीक वर्ड, तुम्हारे एमसीक्यू में आ सकता है मेरे दोस्त, ये डिराइव हुआ है ग्रीक वर्ड ओइकोनोमिया से। ओए होए, नोकिया याद करना, नोकिया याद रखना, ओइकोनोमिया याद रहेगा। क्या याद रखना? ओइकोनोमिया याद रखना है तो नोकिया याद रखना, नोकिया रे नोकिया, ओइकोनोमिया। सर ओइकोनोमिया का हिंदी मतलब क्या है? ओइकोनोमिया का हिंदी मतलब है हाउस होल्ड। क्या मतलब है दोस्त? हाउस होल्ड। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही नहीं आ रही सर? जल्दी से बताइए, समझ में आ रही नहीं आ रही? सर अभी तक हमने क्या देखा? सर हमने अभी तक क्या देखा? सर हमने अभी तक क्या देखा? जल्दी बताइए, हमने अभी तक क्या देखा? सर बहुत प्यारी प्यारी बातें करी हमने, बात करी सर। सबसे पहले आपने हमको बोला कि हमको इकोनॉमिक्स में सर 90 प्लस टारगेट करना है। सर बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल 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 बहुत इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक्स में 90 प्लस टारगेट करना, ठीक है। इसलिए हम जो है इस वर्ड से स्टार्ट करते हैं कि अगर हमको इकोनॉमिक्स में 90 प्लस टारगेट करना है तो ये वर्ड जो डिराइव हुआ है, ये डिराइव हुआ है बिजनेस इकोनॉमिक्स। किससे डिराइव हुआ है सर? बिजनेस इकोनॉमिक्स से। सर ये बिजनेस इकोनॉमिक्स कहां से आया हुआ है करके? सर ये बिजनेस इकोनॉमिक्स आया हुआ है ग्रीक वर्ड से। कहां से आया हुआ है?
ग्रीक वर्ड, ग्रीक वर्ड से आया हुआ। सर ग्रीक वर्ड कौन सा? ओइकोनोमिया। रे ओइकोनोमिया, सारे बोलेंगे ओइको, ओइको, सर क्या? ओइको नोमिया, ओइकोनोमिया, ऐसा फोन का ब्रांड लग रहा है, ओइकोनोमिया। किससे याद रखेंगे सर? इसको याद रखेंगे हम नोकिया से। किससे याद रखोगे आप? नोकिया से याद रखो। सर ओइकोनोमिया का मतलब क्या होता है? ओइकोनोमिया का मतलब क्या होता है सर? ओइकोनोमिया का मतलब होता है हाउस होल्ड। क्या याद होता है सर? हाउस होल्ड। याद रखोगे? हाउस होल्ड से याद रखोगे ओइकोनोमिया सर, बिल्कुल याद रखेंगे। नोकिया, ओइकोनोमिया, ओइकोनोमिया, अरे ओइकोनोमिया, बात समझ में आ रही है? ठीक है सर। इसके बाद हमने कल क्या पढ़ा था सर? इसके बाद हमने पढ़ा था कि इकोनॉमिक्स जो है हमारी क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है। सर ये जो इकोनॉमिक्स है हमारी क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है, ठीक है सर, ये हमारी क्या प्रॉब्लम सॉल्व करता है? ये टू फंडामेंटल फैक्ट्स जो हमारे होते हैं, टू फंडामेंटल फैक्ट्स, कौन से टू फंडामेंटल फैक्ट्स सर? दो फंडामेंटल फैक्ट्स कौन से? याद करो मेरे दोस्तों दो फंडामेंटल फैक्ट्स को। सर कौन सी? सर हमारी वांट्स जो है अनलिमिटेड है, अनलिमिटेड क्या है सर? अनलिमिटेड वांट्स है। और इसको सेटिस्फाई करने के लिए सर हमारे पास जो रिसोर्सेज है सर, वो रिसोर्सेज जो है लिमिटेड है, लिमिटेड रिसोर्सेज है, बताइए है नहीं है सर? नोट्स वगैरह भी बना सकते हो आप साथ में, अगर आपके पास ऑलरेडी कुछ ऑलरेडी लिखा हुआ है तो एक नोट्स कॉपी जो भी रिफर कर रहे हो उसमें ये ऐड करते जाओ, ये ऐड करते जाओ। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? ठीक है सर। सर ये जो लिमिटेड रिसोर्सेज है ना, ये जो लिमिटेड रिसोर्सेज है ना, पता है ये क्या पैदा करती है सर? ये पैदा करती है एक वर्ड को, उसका नाम है स्कैरसिटी। स्कैरसिटी, स्कैरसिटी। सर इसी सिटी की वजह से सर हम इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं, इसी सिटी की वजह से हम इकोनॉमिक्स पढ़ रहे हैं। बात समझ में आया? एकदम सिंपल सा समझ में आया, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं सर, बिल्कुल परेशानी वाली बात नहीं सर। इसके बाद हमने पढ़ा था सर, इसके बाद हमने पढ़ा था कि इस इकोनॉमिक्स के सर, इस इकोनॉमिक्स के ना दो मेजर ब्रांचेस हैं सर, इस इकोनॉमिक्स के दो मेजर ब्रांचेस है सर। कौन से ब्रांचेस है मेन सर? इस इकोनॉमिक्स के दो मेजर ब्रांचेस है सर, वो है माइक्रो इकोनॉमिक्स, माइक्रो रे माइक्रो, माइक्रो इकोनॉमिक्स, और हमने पढ़ा था सर मैक्रो इकोनॉमिक्स, हमने पढ़ा था मैक्रो इकोनॉमिक्स। सर माइक्रो क्या होता है? सर माइक्रो क्या होता है? जब एक आप कोई पर्टिकुलर फर्म की स्टडी करते हैं ना, study of, study of particular firm, ठीक है, यहां पर स्टडी किसकी होती है? स्टडी ऑफ इकोनॉमी, इंडस्ट्री, ठीक है। अगर हम जो है मान लो जियो की स्ट्रेटेजी बना रहे हैं, जियो के लिए स्ट्रेटजी बना रहे हैं, तो सर वो किसमें कवर होगी? सर वो माइक्रो में कवर होगी। लेकिन अगर हम टेलीकॉम इंडस्ट्री को जो है सर्च कर रहे हैं, टेलीकॉम इंडस्ट्री के बारे में जो है पूरा ईमानदारी से पूरा रिसर्च कर रहे हैं, टेलीकॉम इंडस्ट्री के बारे में रिसर्च कर रहे हैं, तो वो किसमें आएगी बताओ मेरे दोस्तों, जल्दी बताओ रे। जियो की स्ट्रेटेजी किसमें आएगी सर? माइक्रो में आएगी। और टेलीकॉम इंडस्ट्री के बारे में रिसर्च करना सर वो किसमें आएगा? सर वो मैक्रो में आएगा। मतलब मैक्रो क्या हुआ? ब्रॉडर टर्म नहीं हुआ। मैक्रो कहां से आया है सर? ये मैक्रो आया है वर्ड मैक्रोस से। मैक्रोस, ओहो मैक्रोस सर, मैक्रोस से आया सर। मैक्रोस का मतलब क्या होता है? मैक्रोस का मतलब होता है लार्ज। लार्ज बनाते जाओ, नहीं स्मॉल मिलाते जाओ, लार्ज बनाते जाओ। <laughs> बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? आनंद आ रहा है सर, आनंद, आज के आनंद की जय। सर ये हमको सारी चीजें याद रहेगी, ये सब बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, लेकिन हमको जो है ध्यान रखना बहुत जरूरी है सर, हमको ध्यान रखना बहुत जरूरी है। ध्यान रखोगे ना मेरे दोस्त? बिल्कुल सर ध्यान रखेंगे, कोई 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 समस्या वाली बात ही नहीं है। क्या हम आगे बढ़े? जल्दी बताइए, क्या हम आगे बढ़े? आज की चर्चाएं शुरू करें सर। मैक्रोज में सर हम क्या स्टडी करते हैं सर? जीडीपी की स्टडी करते हैं, नेशनल इनकम की जो है स्टडी करते हैं, ठीक है, नेशनल प्रोडक्ट की, एम्प्लॉयमेंट की हम बात करते हैं। ये सारी हम बात किसमें करते हैं सर? मैक्रोज में बात करते हैं। ये सब सारी बातें हम किसमें करते हैं सर? ये सारी बातें हम जो है मैक्रोज में करते हैं सर। जो माइक्रो होता है ना, उसमें हम इंडिविजुअल डिमांड देखते हैं। क्या देखते हैं sir? Individual demand, individual demand देखते हैं। लेकिन सर मैक्रोज में क्या देखते हैं सर हम? सर हम मैक्रोज में एग्रीगेट डिमांड देखते हैं। क्या देखते हैं सर? एग्रीगेट डिमांड। पूरी इकोनॉमी की क्या डिमांड हो रही है, ये सर हम मैक्रोज में देखते हैं। ये सर कल की समरी है जो हमने जो है इतने से पार्ट में जो मेजर चीजें जो है समराइज कर दी, ये चीजें हमने कल पढ़ी थी। क्या हम आगे की जो है शुरुआत करें? क्या आप सब रेडी हैं? क्या हम आगे की बातें करें? बहुत अच्छी अच्छी बातें करेंगे और बहुत मजा आएगा, बहुत मजा आएगा, ठीक है। एक हमने सर कल लाइन भी पढ़ी थी सर, कौन सी लाइन पढ़ी थी याद आ रहा है तुमको सर? एक हमने लाइन पढ़ी थी, बहुत प्यारी लाइन पढ़ी थी, ये माइक्रो और मैक्रो से रिलेटेड लाइन पढ़ी थी सर। आपने इतनी अच्छी प्यारी लाइन बताई थी सर, कौन सी लाइन बताई थी? हमारे भाई ने लाइन दी है सर। हमारा भाई कौन था? हमारा भाई था एमसी कॉनेल। कौन था sir? MC Connell. Connell, MC Connell भाई ने क्या बोला था सर? एमसी कॉनेल भाई बोल रहे थे कि सर माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है sir, macro economics, macro economics जो है ना, मैक्रो इकोनॉमिक्स बोल रहा हूं मैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स जो है सर ये फॉरेस्ट है, ये है स्टडी ऑफ फॉरेस्ट। ओहो ओहो, स्टडी ऑफ फॉरेस्ट, अच्छा अच्छा sir, study of forest. Sir micro क्या है मुझे बताओ, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है? माइक्रो इकोनॉमिक्स, माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या है सर? माइक्रो इकोनॉमिक्स जो है ना, ये है स्टडी ऑफ, बताइए बताइए, स्टडी ऑफ ट्रीज। डिफरेंस समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? जल्दी बताइए सर, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? तुमको समझ में आ रहा है या नहीं? ये हमने बहुत अच्छा छोटू सा एक चार्ट बना दिया जिसमें तुमको बहुत ही आनंद रूप से हमने समराइज कर दिया। सब कुछ क्लियर है?
बस इतना ही पार्ट कंप्लीट करवाया था, चिंता नहीं करना कोमल, इतना ही मेजर पार्ट हमने कवर किया था। आज देखो स्क्रीन पूरी विजिबल है ना? बिल्कुल विजिबल है सर, कोई समस्या वाली बात ही नहीं है। आप बताइए सर, कोई समस्या वाली बात ही नहीं है, कोई समस्या वाली बात ही नहीं। अब देखो हम जो है आगे का आज जो है प्री-, प्रिपरेशन करते हैं, हम आज आगे की बातें करेंगे। क्या आप आज आगे की बात करने के लिए रेडी हैं सर? बिल्कुल रेडी है। आज हम पढ़ने वाले हैं सर, आज हम क्या पढ़ने वाले हैं सर? आज हम पढ़ने वाले हैं नेचर, सर हम क्या पढ़ने वाले हैं? नेचर बिजनेस इकोनॉमिक्स का। क्या आप मेरे साथ नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए रेडी हैं? बताइए, क्या आप मेरे साथ नेचर ऑफ इकोनॉमिक्स पढ़ने के लिए रेडी हैं सर? बिल्कुल रेडी है सर। नेचर ऑफ, आज हम क्या पढ़ेंगे? नेचर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स। ये तुम्हारे छोटे छोटे बहुत सिंपल सिंपल चीजें हैं, लेकिन तुम्हारी एग्जाम में आ सकते हैं सर। क्या ये सारी जो है बिल्कुल छोटी छोटी चीजें हैं, लेकिन ये तुम्हारी एग्जाम में आ सकती है। नेचर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स, आज का हमारा सफर जो है यहां से शुरू होता है। नेचर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स, वो तो कल की बातें थी, कल की बातें पुरानी, आज नए दौर से लिखेंगे हम, फिर से नई कहानी। सबसे पहला पॉइंट है सर, सबसे पहला पॉइंट क्या है सर? सबसे पहला पॉइंट है सर, सबसे पहला पॉइंट है कि भैया जो आपका बिजनेस इकोनॉमिक्स होता है, बिजनेस इकोनॉमिक्स जो होता है ना, इट इज अ साइंस। ओहो ओहो सर क्यों होता है ये आप कमेंट्स बॉक्स में लिखो। Business economics is a science. क्या बोला मैंने sir? Business economics sir science होता है। बहुत सिंपल सी चीजें हैं और दिमाग लगाओगे तो आसानी से आ जाएगी। सर बिजनेस इकोनॉमिक्स क्या होता है? सर साइंस होता है। सर ये साइंस क्यों होता है? सर बिजनेस इकोनॉमिक्स साइंस क्यों होता है? बिकॉज सर ये हमको पता है क्या बताता है सर, ये रिलेशनशिप बताता है। रिलेशनशिप किसमें? Between, between cause and effect. ओहो ओहो सर जो हमारा साइंस होता है, वैसे जो हमारा साइंस होता है वो क्या बताता है? बोले यार आपने जो है इतना जो है सल्फर डाला, इतना जो है केमिकल डाला, इतना जो है ये एसिडिक इफेक्ट करेगा, मतलब ये करोगे तो ये होगा। ऐसा साइंस में हमारा ऑलरेडी चीजें रहती ही नहीं रहती, साइंटिफिक चीजें होती ही नहीं होती है। सर हम जो है साइंस क्या पढ़ते हैं सर? साइंस हम क्या पढ़ते हैं कि हमको एक चीज पता है, एक चीज पता है भैया, अगर प्राइस इंक्रीज होगी तो डिमांड डिक्रीज होगी, ठीक है, अगर कॉस्ट रिड्यूस होगी तो प्रॉफिट इंक्रीज होगा। ये प्री एकदम फिक्स बातें हैं, है या नहीं है? अदर थिंग्स बीइंग कांस्टेंट, ये चीज जो है हो रही है नहीं हो रही है सर? बिल्कुल बताइए सर, ये हो रही है या नहीं हो रही है? अगर नंबर ऑफ पीपल बढ़ जाएंगे, नंबर ऑफ कस्टमर्स जो है बढ़ जाएंगे, नंबर ऑफ कस्टमर्स हमारे बढ़ जाएंगे, तो डिमांड जो है राइटवर्ड शिफ्ट करेगी नहीं करेगी बताइए? डिमांड राइटवर्ड शिफ्ट करेगी नहीं करेगी बताइए, बताइए जल्दी से बताइए सर। ये ऑलरेडी चीजें जो है प्री डिसाइडेड है या नहीं?
बताइए सर, बताइए सर, प्री डिसाइडेड है या नहीं? सर बिल्कुल डिसाइडेड है, इसीलिए तो हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है साइंस है। सर हम इकोनॉमिक्स में सर एक चीज और यूज करते हैं, आपको याद होगा हमने बहुत सारे फॉर्मूलाज वगैरह बनाए हुए हैं, हम स्टैटिस्टिकल टूल्स की यूज करते हैं sir. We use, use of statistical, statistical क्या करते हैं सर, स्टैटिस्टिकल क्या करते हैं सर, हम स्टैटिस्टिकल टूल्स की यहां पर जो है यूज करते हैं और अपने रिजल्ट पर आते हैं। ये किसकी वजह से मुमकिन है सर, ये किसकी वजह से मुमकिन है? क्योंकि हमारा इकोनॉमिक्स सर जो है वो साइंस है। सर हमारा जो इकोनॉमिक्स है वो साइंस है। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? जल्दी बताइए, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? हम स्टैटिस्टिकल टूल्स का यूज करते हैं सर, हम मैथ्स का भी बहुत जगह यूज करते हैं, आपने बहुत सारे फॉर्मूलाज वगैरह देखे होंगे। हम जो है अलग अलग तरीके से सर यूज करते हैं चीजों का, तभी तो हम ये बोल सकते हैं कि बिजनेस इकोनॉमिक्स क्या है सर। सर हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है वो साइंस है। बात समझ में आ रही? इजी आ रहा, आ रहा है सर, सिंपल सिंपल सर हम नोट्स बनाते रहते हैं, पूरा जो है कवरेज करते हैं स्टडी मटेरियल का, तभी तो मजा आता है सर। ये जो है हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है, हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स सर ये माइक्रो इकोनॉमिक्स पर बेस्ड है। बेस्ड ऑन सर किस पर बेस्ड है? Based on micro economics. Micro economics अरे मेरे भाई माइक्रो इकोनॉमिक्स किस पर बेस्ड है बताइए सर? ये माइक्रो इकोनॉमिक्स पर बेस्ड है। क्यों, क्यों है सर ऐसा? सर ऐसा क्यों है? बिकॉज जो डिसीजन मेकिंग एक इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट रहता है सर, जो टेक्निक्स माइक्रो लेवल पर जो है असर करती है वही तो बड़े स्तर पर काम आती है मेरे दोस्त। Because it is concerned more, it is concerned, concerned more with decision making, with decision making of, sir मैं रेड में लिख रहा हूं मतलब क्या है, इंपॉर्टेंट है रे भाई, इंपॉर्टेंट है इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट, इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट। बात समझ में आ रही है? एकदम तुम्हारे दिमाग में जा रहा है, एकदम जो है बहुत ही प्यारे नोट्स मैं आपको आखिरी में बना के देता हूं, बिकॉज क्या है ना, आखिरी दिन तो तुमको अपनी किताबों के साथ रहना होता है ना बॉस, ऐसा थोड़ी ना है। एकदम देखो हम कितने समराइज वे में चीजों को जो है एकदम इकट्ठा कर लेते हैं ताकि आखिरी दिन अपने को जो है कोई प्रॉब्लम नहीं आनी, हमको तो कोई बीड़ू कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। श्रेय स्वागत है तुम्हारा। बात समझ में आ रही है? एकदम जो है सारी चीजें समझ में आ रही है। It is concern more with decision making of individual establishment. इसीलिए सर हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है किस पर बेस्ड होता है सर? माइक्रो इकोनॉमिक्स पर। बात समझ में आ रही है? एकदम समराइज्ड वे में चीजें क्लियर हो रही है नहीं हो रही है सर? बिल्कुल क्लियर हो रही है, बिल्कुल क्लियर हो रही है। तीसरा पॉइंट लिखो sir, nature of business economics में हमने एक देखा हमारा बिजनेस इकोनॉमिक्स एक साइंस है, बिकॉज ये स्टैटिस्टिकल टूल्स का यूज करता है, मैथ्स का यूज करता है मेरे दोस्त। सर ये माइक्रो इकोनॉमिक्स पर बहुत ज्यादा बेस्ड है, ये सर डिसीजन मेकिंग पर, डिसीजन मेकिंग पर सर इंडिविजुअल एस्टेब्लिशमेंट की डिसीजन मेकिंग पर बहुत हद तक डिपेंडेंट होता है। सर तीसरा पॉइंट लिखिए, सर तीसरा पॉइंट लिखिए। सर ये जो है ना, सर क्या बोल रहा हूं मैं, सर ये जो है ना ये इनकॉर्पोरेट करता है मैक्रो एनालिसिस को भी। सर इनकॉर्पोरेट क्या करता है, incorporates, sir incorporates macro analysis as well, macro analysis as well. ओहो ओहो, पहले तो हमने बात करी माइक्रो की सर, हम अब बात क्या कर रहे हैं, मैक्रो की भी बात कर रहे हैं। मतलब सर हम जो है केवल माइक्रो की बात नहीं करते, यहां पर मैक्रो की भी हद तक बात करते हैं। पॉइंट्स आप लिख रहे हो, समझ में आ रहा है सब कुछ? बताइए, बात समझ में आ रही है? जल्दी से बताइए, सब लिख रहे हो, कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? सर मैक्रो एनालिसिस की भी हम बात इसलिए करते हैं बिकॉज हमारा external, our economy, our business is affected by external environment as well. External environment, ये हमने पढ़ा है bck में, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट क्या होता है, बताइए बताइए सर। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल दो ना सर। सर अगर बजट में कोई चीज आई और टैक्स रेट इंक्रीज हो गया, कुछ चीज का जो है आपको सब्सिडी मिल गया, या फिर कोई चीज अबॉलिश हो गई, कोई रेस्ट्रिक्शन लगा दिया, कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर प्रमोट कर दिया गवर्नमेंट ने, तो मेरे मित्रों क्या तुम लोगों के बिजनेस पर असर होगा? सर बिल्कुल होगा। बजट, अगर हमारी इकोनॉमी का जीडीपी बढ़ रहा है, मतलब सर प्रोग्रेस हो रहा है, सर हमारी नेशनल इनकम बढ़ रही है, तो सर उससे भी हमारा जो है इकोनॉमी पर असर पड़ता है। सर हमारा एम्प्लॉयमेंट, एम्प्लॉयमेंट से भी जो है असर पड़ता है। सर आपको पता है हमारा भारत देश, हमारा भारत देश आज विश्व भर में पहले नंबर पर है, किसमें बताइए? अभी अभी एक न्यूज आई है सर, हमारे विश्व भर में पहले नंबर पर आ चुका है। सर कौन सा वर्ड है सर, आप बोलोगे तो मैं लिखूंगा, वरना मैं नहीं लिखूंगा, बताइए। सर हमारा भारत देश पहले नंबर पर आ चुका है, किसमें बताइए? सर पॉपुलेशन में, पाप हो चुका है पॉपुलेशन, पॉपुलेशन में सर हम विश्व भर में, विश्व भर में एक नंबर पर आ चुके हैं, किसमें सर? पॉपुलेशन में। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है सर? बिल्कुल समझ में आ रही है। फिर पॉइंट लिखिए सर आप, एक और पॉइंट लिखिए, मजा आएगा सर आपको। एक और पॉइंट लिखिए सर, बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है ना सर आपका, बिजनेस इकोनॉमिक्स जो है आपका सर वो एक कला भी है। Business economics is an art, is an art. क्या है sir? Business economics sir as एक आर्ट भी है, कला भी है, केवल साइंस ही नहीं है सर, एक कला भी है। बिकॉज क्या होता है इसमें?
सर यहां पर हम जो है कुछ चीजों को जो है प्रैक्टिकल एप्लीकेशन करके भी देखते हैं, प्रैक्टिकल एप्लीकेशन करके भी देखते हैं, practical application of rules and principles, rules and principles. मेरे को एक बात बताओ, मेरे को एक बात बताओ, क्या हमेशा तुमको लगता है प्राइस डिक्रीज होगी तो डिमांड बढ़ेगी? मेरे मित्रों ये बताओ मेरे को, इतना अच्छे से मैंने जो है लिख दिया है कि तुमको जो है बड़े बड़े नोट्स की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। मेरे को ये बताओ, अगर मैं बोलूं कि हमेशा प्राइस जो है इंक्रीज होगी तो डिमांड डिक्रीज होगी, या फिर प्राइस डिक्रीज होगी तो डिमांड इंक्रीज होगी, सर हमेशा होता है क्या ऐसा? नहीं सर, हो सकता है ये वाली बॉटल मेरे को बहुत अच्छी लगे, मैं इमोशनली अटैच हो जाऊं इस चीज से। जैसे आईफोन के केस में क्या होता है, आईफोन के केस में लोग जो है इमोशनली अटैच हो जाते हैं उस चीज से, उनको जो है फोन यूज करना बहुत ही मजा आता, आ जाता है। तो क्या प्राइस डिक्रीज होगी आईफोन की तो जरूरी है उसकी डिमांड डिक्रीज होगी? सर नहीं होगी। सर कभी-कभी ना अटैचमेंट आ जाता है, तो कभी-कभी आप अगर अपना प्रोडक्ट उस हिसाब से डिजाइन करें कि लोगों को मजा आ जाए, लोगों को मजा आ जाए, तो क्या वो अलग कनेक्ट फील करेंगे? क्या जो साइंस में फिनोमिना ऑलरेडी डिसाइडेड है, क्या उससे हटके लोग जो है काम करेंगे? बताइए सर। नहीं, इंसान को जितना जरूरत है वो उतना ही यूज करेगा। सर कोरोना में मेडिसिन देखो लेना है तो प्राइस इंक्रीज थी तब भी लिया, मतलब जरूरी नहीं कि सर हम सारी चीजें केवल साइंस के बेसिस पर करें। बताइए मेरे को, हर चीज हम साइंस के बेसिस पर करते थे क्या सर? हम साइंस के बेसिस पर नहीं करते थे। सर फिफ्थ पॉइंट लिखिए, बहुत मजे से लिखिए सर, फिफ्थ पॉइंट लिखिए सर, फिफ्थ पॉइंट लिखिए, यहाँ पर फिफ्थ पॉइंट लिखिए सर। फिफ्थ पॉइंट क्या होगा सर? यहां पर हम प्राइवेट एंटरप्राइजेस की थ्योरी को यूज करते हैं, यूज ऑफ, सर हम क्या बात करते हैं, use of theory of markets and private enterprises, markets and private enterprises. बताइए मतलब क्या सर, मतलब क्या है सर? हम हमेशा जो है गवर्नमेंट की पॉलिसीज, गवर्नमेंट जो कर रही है, गवर्नमेंट जो चीजें चला रही है उस पर डिपेंडेंट नहीं रहते। यहां पर मार्केट्स की थ्योरी, प्राइवेट एंटरप्राइजेस क्या कर रही है उस पर भी काफी हद तक जो है डिपेंडेंसी होती है एक इकोनॉमी की। Sir nature of business economics उससे भी काफी हद तक जो है, काफी हद तक जो है अफेक्ट होता है। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही? जल्दी बताइए, बात समझ में आ रही है या नहीं आ रही है? एकदम मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? सर बिल्कुल मजा आ रहा है, कोई समस्या वाली बात नहीं। ये देखो मैंने तुम्हारा एक पार्ट बना दिया, यहाँ पर एक पार्ट बना दिया, तुम अच्छे से इसको लिख लेना। अब हम चलते हैं सर सिक्स्थ पॉइंट पर। सर अब हम चलते हैं सिक्स्थ पॉइंट पर, बताइए हम चलते हैं अब सिक्स्थ पॉइंट पर। क्या सब रेडी है सिक्स्थ पॉइंट पर चलने के लिए? क्या हम चलते हैं अब सिक्स्थ पॉइंट पर?
Nature of business economics. Sir nature of business economics पर आ जाइए आप। सर यहां पर हम हमारी जो अप्रोच होती है सर, वो अप्रोच होती है प्रैग्मेटिक इन अप्रोच। सर कौन सी अप्रोच? प्रैग्मेटिक। सर ये वर्ड क्या है सर, अजीब सा वर्ड आ गया, कुछ नहीं रे मेरी बात तो सुनो। प्रैग्मेटिक अप्रोच, प्रैग्मेटिक अप्रोच होती है। सर कौन सी अप्रोच होती है, कौन सी, कौन सी सर जल्दी बताइए सर। फिफ्थ पॉइंट में बता देता हूं, यहां पर जो प्राइवेट एंटरप्राइजेस रिसोर्स यूज करती है, प्राइवेट एंटरप्राइजेस कैसे चीजों को चलाती है, उससे भी काफी हद तक हमारी बिजनेस इकोनॉमिक्स का नेचर डिसाइड होता है। मैं ये बता रहा हूं, केवल जो चीजें चल रही है गवर्नमेंट ने जो बता दिया, जो चीजें चल रही है उससे नहीं होता। Theory of markets, demand supply के बेसिस पर भी चीजें काफी हद तक चेंज होती है। बात समझ में आ रही है? बात समझ में नहीं आ रही? बताइए, बताइए सर, बताइए सर। प्रैग्मेटिक अप्रोच का मतलब यह है, प्रैग्मेटिक अप्रोच का मतलब क्या है सर, यहां पर अपन जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सर कैसे सॉल्व करते हैं, सर प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को हम कैसे सॉल्व करते हैं sir, we solve practical problems. Pragmatic approach मतलब होता है वी सॉल्व प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। ओहो ओहो, ऐसा नहीं बस थ्योरेटिकल जो चीजें चल रही है वही सर, हम स्टार्टअप वाली प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं सर, हम प्रैक्टिकल एप्लीकेशन, प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं, प्रैक्टिकल चीजों को जो है आ, सही करते हैं। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही, जल्दी बताइए। प्रैग्मेटिक अप्रोच मतलब जो चीजें ऑलरेडी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है वो हम बिजनेस इकोनॉमिक्स से जो है सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, वो हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। Sir business economics is an art मतलब प्रैक्टिकल एप्लीकेशन होता है रूल्स एंड प्रिंसिपल्स का। मतलब क्या सर, ऐसा नहीं होता कि बस जो चीजें चल रही है वो उसी हिसाब से चलती है, डिमांड सप्लाई प्राइस के हिसाब से इन्फ्लुएंस होगी, दूसरी चीजों की वजह से भी इंसान अटैच होता है, वो चीजें हमारी यूज करना चाहता है। बात समझ में आ रही है सर? प्रैग्मेटिक अप्रोच का मतलब ये आता होता है हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने पर ध्यान देते हैं। ऐसा नहीं जो चीजें थ्योरेटिकल है उसी को ही हम जो है रगड़ते जाएंगे और उसी को ही इकोनॉमिक्स में प्रॉब्लम समझेंगे और उसी को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सर हम क्या करेंगे, हम प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को उठाएंगे और उस पर अपना ध्यान देंगे और चीजें सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। बात समझ में आ रही नहीं आ रही सर? बिल्कुल समझ में आ रही, कोई समस्या वाली बात नहीं है। Sir seventh point, seventh point लिखिए सर, सेवेंथ पॉइंट लिखिए सर, सेवेंथ पॉइंट लिखिए सर। ये जो इकोनॉमिक्स है ना, ये है इंटर डिसिप्लिनरी इन नेचर। क्या है सर ये? इंटर डिसिप्लिनरी इन नेचर। बताइए सर ये क्या है? Interdisciplinary in nature, interdisciplinary in nature. जो सर हमारा इकोनॉमिक्स है वो इंटरडिसिप्लिनरी इन नेचर है। मतलब क्या सर, ये जो दूसरे डिसिप्लिन्स हैं जैसे for example mathematics, research, theory, accounting, marketing, finance, sir इन सबसे सर कनेक्टेड है। ये सारी चीजों को इनकॉर्पोरेट करके चलता है। सब लिखेंगे सर, मैं लिखवा रहा हूं वो लिखिए और अच्छे समझ में आएगा।
ये इनकॉर्पोरेट करता है सर क्या, incorporates other disciplines, incorporates other disciplines such as, sir क्या क्या इनकॉर्पोरेट करता है, सच एज क्या क्या इनकॉर्पोरेट करता है मेरे को बताइए सर। ये finance, accounting, finance, accounting, marketing, maths, management, sir सबको जो है साथ लेके चलता है ये सर, सब कुछ जो है इंटरलिंकिंग चलते हैं सर, ये सब कुछ इंटरलिंकिंग चलता है। ऐसा नहीं कि ये एक तरफ चला ये दूसरी तरफ चला, सब इंटरलिंकिंग के हिसाब से चलते हैं। बताइए, बताइए सर समझ में आया नहीं आया? इंटरडिसिप्लिनरी नेचर मतलब समझ में आया? टैक्सेशन हो गया, सब कुछ जो है अलग अलग कनेक्टेड चीजें चलती, साथ में चलती, तब जाके हमको समझ में आता है। बताइए सर समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? ठीक है, अब यहाँ पर एक बहुत ही सुंदर पॉइंट लिखिए सर। सुंदर पॉइंट कौन सा लिखना है, ये एमसीक्यू में बहुत आता है, एमसीक्यू में आपसे पूछा जाता है सर। क्या पूछा जाता है सर? ये जो इकोनॉमिक्स होता है सर, ये सर दो चीजों से बना होता है sir. It is also normative in nature. Sir normative in nature मतलब क्या होता है सर? नॉर्मेटिव इन नेचर मतलब क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा सर। ये नॉर्मेटिव इन नेचर होता है सर, नॉर्मेटिव इन नेचर होता है मतलब क्या सर? सर जो अपनी इकोनॉमिक की थ्योरी है ना, बेसिकली दो पार्ट में डिवाइडेड है। जो हमारी इकोनॉमिक की थ्योरी है, इकोनॉमिक थ्योरी सर, वो दो पार्ट में हमारी डिवाइड होती है। इकोनॉमिक थ्योरी दो पार्ट में डिवाइड होती है सर। दो पार्ट कौन से सर? दो पार्ट कौन से? ध्यान से सुनिएगा, दो पार्ट कौन से सर? हमारी इकोनॉमिक की थ्योरी दो पार्ट में जो है डिवाइड होती है। पहला पॉइंट ये होता है इकोनॉमिक थ्योरी का सर, ये पॉजिटिव होती है, पॉजिटिव साइंस। क्या होती है सर ये? पॉजिटिव साइंस। हमने ऑलरेडी बात करी ना पॉजिटिव साइंस की कि economics is a science. Sir हमने क्या बात करी? हमने बात करी economics is a science, positive science मतलब क्या सर? क्या बोला सर हमने? क्या बोला रे मेरे दोस्तों? हमने ये बोला कि ये कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर काम करती है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर काम करती है, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर ये काम करती है। बोला नहीं बोला सर? बिल्कुल बोला, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर, पर ये काम करती है। अब एक चीज और लिखो, कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप पर बात करती है, ये हमको बोलती है, क्या बोलती है कि क्या हो सकता है, व्हाट इज, ये क्या है, व्हाट इज, लेकिन ये बात नहीं करती इस पे, किस पर बात नहीं करती, and not what ought to be, क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए इस पर बात नहीं करती। एक इसका जजमेंट आता है कि भैया क्या है उस पर बात करती है, क्या इकोनॉमिक की थ्योरी किस पर बात, बात करती है, क्या है उस पर बात करती है, और इस पर बात नहीं करना चाहती क्या होगा। बात समझ में आ रही है? Cause and effect relationship, cause and effect relationship पर बात करती है सर। ये डिस्क्रिप्टिव इन नेचर बोलती है सर, ये डिस्क्रिप्टिव इन नेचर होती है। क्या होती है सर? डिस्क्रिप्टिव, कि भैया ये चीज है।
सर क्या होती है सर? डिस्क्रिप्टिव इन नेचर। जल्दी लिखिए, डिस्क्रिप्टिव इन नेचर। बात समझ में आई है? बात समझ में आई है सर? ये does not involve value judgement, it does not involve value judgment. भैया ये ऐसा ही होना है, ऐसा ही होना है। डज नॉट इन्वॉल्व क्या नहीं बताता है सर ये, इन्वॉल्व वैल्यू जजमेंट। बात समझ में आ रही नहीं आ रही? जल्दी बताइए, क्या समझ में आ रहा है तुमको? बिल्कुल कर दूंगा, चिंता नहीं करना। इंटरडिसिप्लिनरी मतलब होता है इंटरकनेक्टेड, दूसरी चीजों से बहुत ज्यादा जो है इंटरकनेक्टेड है। लेकिन सर इकोनॉमिक्स की एक थ्योरी आती है कि भैया ये नॉर्मेटिव भी है नेचर में, ये नॉर्मेटिव साइंस भी है। क्या है सर ये? नॉर्मेटिव साइंस भी है। नॉर्मेटिव साइंस का मतलब क्या होता है? नॉर्मेटिव साइंस का मतलब क्या होता है? ठीक से सुनना। नॉर्मेटिव साइंस का मतलब क्या होता है सर? ये कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप के अलावा इट ऑल्सो इन्वॉल्व्स क्या, इन्वॉल्व्स क्या करती है सर? ये वैल्यू जजमेंट भी हमको देती है कि भैया ये ऐसे चीजें हम इसको चेंज कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं सर? ये वैल्यू जजमेंट भी हमको देती है। देती नहीं देती सर, ये इट इन्वॉल्व्स वैल्यू जजमेंट। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आई है सर? ये हमको प्रिस्क्रिप्टिव, सर ये हमको क्या बताती है सर? ये हमको बताती है what should be done, what should be done. क्या बता सकती है सर ये? व्हाट शुड बी डन, क्या हम कर सकते हैं सर? ये जो है प्रिस्क्रिप्टिव इन नेचर होती है सर, ये डिस्क्रिप्टिव नहीं प्रिस्क्रिप्टिव है यार। ये चीजें जो है फॉलो कर सकते हो आप, ये चीजें आप जो है फॉलो कर सकते हो, प्रिस्क्रिप्टिव इन नेचर। नॉर्मेटिव बता तो रहा हूं, नॉर्मेटिव जो है इस, यही तो नीचे एक्सप्लेन कर रहा हूं राशि जी, ये सारे पॉइंट्स नॉर्मेटिव में आते हैं। बात समझ में आ रही है? जल्दी बताइए सर। हम वेलफेयर का भी कंसिडरेशन करते हैं, वेलफेयर कंसिडर करते हैं, वेलफेयर कंसिडर भी जो करते हैं in decision making, welfare consideration, welfare का भी कंसिडरेशन करते हैं। बात समझ में आई? जल्दी बताइए सर। जो हमारी इकोनॉमिक्स होता है ना, जनरली नॉर्मेटिव साइंस है, इट इज जनरली जो है हमारा इकोनॉमिक्स जो होता है वो नॉर्मेटिव होता है। देखो ये पॉजिटिव साइंस हो गया भैया, ये चीजें हम फॉलो नहीं करते, हम क्या फॉलो करते हैं? We follow this, business economics follow this, business economics follow normative. क्या फॉलो करते हैं? क्या फॉलो करते हैं सर? हम नॉर्मेटिव जनरली फॉलो करते हैं। जल्दी बताइए, बताइए। और जनरली जो है हम क्या फॉलो करते हैं सर? हम नॉर्मेटिव फॉलो। बात समझ में आई? टेबल समझ में आया सर? कोई दिक्कत तो बात नहीं आई? क्या सब जो है आपने चीजें नोट कर ली? कैसा लगा आपको नेचर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स? मैंने पूरी स्क्रीन पर जो है इसको अभी फुल फ्लेजेड कर दिया। अगर किसी को स्क्रीनशॉट लेना है तो वो ले ले, स्क्रीनशॉट लेना है तो ले ले। बिल्कुल कायदे से बहुत ही अच्छे तरीके से सर हमने जो है चीजें लिख ली।
जल्दी बताइए हाउस द जोश, जल्दी जल्दी मुझे बता दो दोस्तों, क्या आपको जो है पल्ले पड़ रहा नहीं पड़ रहा, पल्ले पड़ रहा है या नहीं पड़ रहा? मजा आया, मजा आया सर, एकदम सब कुछ समझ में आया, झेपा नहीं झेपा तुमको? प्रिस्क्रिप्टिव मीन ये चीजों को प्रिस्क्राइब करता है, लाइक शुड बी या FIR ought to be use होता है, करेक्ट है। साथ साथ में नोट्स भी बना लिए मैंने, बहुत बढ़िया, शानदार शानदार शानदार, ठीक है। बात समझ में आई तुमको? ऐसा थोड़ा सा पता भी चलेगा कि यार कैसे चीजों को समराइज करना है, इन चीजों को ठीक से देखोगे तो चीजें कैसे समराइज की जा सकती है वैसे देखोगे। अगर ऑडियो वीडियो सब कुछ क्लियर है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, so that I can get an indication कि हाँ सब कुछ बढ़िया चल रहा है, मजे में चल रहा है, ठीक है। ओके सर, डन है सर, डन। ओके, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो सर, मेरी बात सुनो। अब हम जो है एक नई चीज पर बात करेंगे। क्या चीज पर बात करेंगे ये तो आपने लिख लिया, आपको जो है मजा भी बहुत आया सर, बिल्कुल मजा आया, क्यों मजा नहीं आएगा ये बताइए, बहुत मजा आया, ठीक है। ये तो हमने जो है चीजें लिख ली एकदम सिंक्रोनाइज वर्ड्स में, जिसको फोटो लेना है फोटो ले लिया, और ये चीजें अभी तक हमने पूरे जो है चैप्टर को इतने समय रिवाइज कर लिया था, इतने समय हम रिवाइज कर लिया था। अब आगे जो है आगे बहुत अच्छी अच्छी बातें होंगी, ध्यान से मेरी बात सुनते रहना, तुमको जो है आनंद रूप से चीजें समझ में आएंगी, ठीक है। यहां पर अब लिखो सर, यहां पर क्या लिखेंगे सर, यहां पर लिखिए स्कोप ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स। क्या लिखोगे आप सर? अब सर हम ये देखेंगे कि कहां तक हमारी पहुंच है करके, स्कोप ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स क्या समझोगे आप सर, कहां तक हमारी पहुंच है? एमसीक्यू में आ सकते हैं, यहाँ सारी चीजें आ सकती है भाई, ये छोटू सा चैप्टर है लेकिन बहुत अच्छे मार्क्स देके जाएगा आपको। बताइए सर, हमारा जो स्कोप है ना, सबसे पहली बात तो ये समझिए बहुत ही ज्यादा वाइड है, बहुत ही ज्यादा वाइड है। वाइड वो वाला वाइड क्या सर, वो जो अंपायर देता वाइड, नहीं रे भाई वो वाला वाइड नहीं, वाइड मतलब बहुत बड़ा, विकराल, विराट, विराट कोहली वाला विराट नहीं, विराट मतलब लार्ज। बात समझ में आ रही है? बोले सर आपका दिमाग जो है पूरा क्रिकेट के इधर ही घूमता है। बात समझ में आई है? ठीक है सर। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात आपने हमको बताया था एक चीज, आपने हमको एक चीज बताया था सर, हमारी जो इकोनॉमिक्स है वो दो प्रकार से डिवाइडेड है। आपने हमको बोला था, हमको याद आ रहा है सर, आपने जो है दो पार्ट में जो है डिवाइड है। सर कौन सा? सर एक माइक्रो बोला आपने, बोला नहीं बोला सर माइक्रो। सर आपने एक मैक्रो भी बोला है, मेरे को याद आ रहा है, आपने मैक्रो भी बोला है, बोला है सर, मैक्रो बोला है, मैंने बोला था ना, मैंने बोला था तो बोला था। माइक्रो मतलब सर जो माइक्रो का जो बिजनेस इकोनॉमिक्स है सर, ये किस पर ज्यादा अप्लाइड होता है? इट इज अप्लाइड, माइक्रो का जो पार्ट रहता है वो applied for, it is applied on, किस पर अप्लाइड करते हैं सर वो? ऑपरेशनल या फिर इंटरनल इशू पर, अप्लाइड ऑन ऑपरेशनल, ऑपरेशनल या फिर इंटरनल, इंटरनल इश्यूज।
इंटरनल इश्यूज। सर कहां पर अप्लाई करते हैं हम, जल्दी बताइए सर, वो चीज हम कहां पर अप्लाई करते हैं, ऑपरेशनल या फिर इंटरनल इश्यूज, ऑपरेशनल या फिर इंटरनल इश्यूज पर। बात समझ में आ रही है नहीं आ रही है सर तुमको? ठीक है। और सर हमारा जो मैक्रो है सर, इसको हम कहां पर अप्लाई करते हैं सर? मैक्रो को सर हम कहां पर अप्लाई करते हैं सर? जो मैक्रो होता है ना सर, मैक्रो हम अप्लाई करते हैं इन्वायरमेंटल या फिर एक्सटर्नल इश्यूज पर। कहां पर अप्लाई करोगे? इन्वायरमेंटल, इन्वायरमेंटल और एक्सटर्नल इश्यूज पर, एक्सटर्नल इश्यूज पर कहां पर अप्लाई कर दोगे? इन्वायरमेंटल या फिर एक्सटर्नल इश्यूज पर। बात समझ में आ रही है? जल्दी बताइए, इतना सिंपल है सर। माइक्रो जो है सर हम कहां अप्लाई करेंगे? माइक्रो हम कहां अप्लाई करेंगे सर? ऑपरेशनल या फिर इंटरनल इश्यूज पर। और सर आपका जो मैक्रो है, मैक्रो है सर, इसको हम इन्वायरमेंटल या फिर एक्सटर्नल इश्यूज पर हम अप्लाई करेंगे। बात समझ में आ रही है? इतनी छोटी सी बात समझ में आई तुमको? कोई समस्या वाली बात तो नहीं थी? कोई समस्या वाली बात तो नहीं थी सर? बिल्कुल समस्या वाली बात नहीं। जल्दी बताइए सर, जल्दी बताइए। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे माइक्रो की। सर सबसे पहले हम बात करेंगे माइक्रो की। जो माइक्रो है इसकी क्या-क्या थ्योरीज है, माइक्रो की क्या-क्या थ्योरीज है, माइक्रो इकोनॉमिक्स की क्या-क्या थ्योरी है, माइक्रो इकोनॉमिक्स थ्योरीज। ओहो ओहो, माइक्रो इकोनॉमिक्स की सर हम थ्योरी की बात करेंगे। Yes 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 yes, micro economics की थ्योरी की बात करेंगे, माइक्रो इकोनॉमिक्स की थ्योरी की बात करेंगे। सर माइक्रो इकोनॉमिक्स में सबसे पहली थ्योरी हम जो है पहले वाले ही चैप्टर में हम पढ़ने वाले सर, हम वो बात करते हैं डिमांड एनालिसिस और फोरकास्टिंग। किसकी बात करते हैं हम सर माइक्रो में? डिमांड एनालिसिस। याद आ रहा होगा मेरे बच्चों, अगर तुमने पढ़ रखा होगा पहले तो, डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग याद आ रहा है? याद आ रहा है। फोरकास्टिंग याद आ रहा है? याद आ रहा है। डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग याद आ रहा है सर? बिल्कुल याद आ रहा है, डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग। ओहो ओहो, डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग याद आ रहा है सर। हम जहां पर डिमांड के एनालिसिस की बात करते हैं, फोरकास्टिंग की बात करते हैं कि यार डिमांड कैसे होने वाली है। डिमांड एनालिसिस का मतलब क्या होता है सर? डिमांड एनालिसिस का मतलब क्या होता है सर? डिमांड एनालिसिस का मतलब होता है कि हम बिहेवियर ऑफ कस्टमर्स देखते हैं। यहाँ पर क्या देखते हैं? बिहेवियर ऑफ, ऑफ कस्टमर। क्या देखते हैं? बिहेवियर ऑफ कस्टमर। देखते नहीं देखते sir? Behaviour of customer sir, बिल्कुल बिहेवियर ऑफ कस्टमर हम देखते हैं। और सर फोरकास्टिंग में हम क्या देखते हैं सर? फोरकास्टिंग में क्या देखते हैं सर? हम आगे जो आने वाली डिमांड है सर, जो आने वाली डिमांड है, हम फ्यूचर डिमांड को प्रेडिक्ट करते हैं। फ्यूचर डिमांड प्रिडिक्शन क्या करते हैं सर? फ्यूचर की डिमांड को क्या करते हैं सर हम? प्रिडिक्शन करते हैं। फ्यूचर की डिमांड को प्रिडिक्शन करते हैं। डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग का ये मतलब होता है। बात समझ में आ रही है? मतलब हम माइक्रो इकोनॉमिक्स की अगर थ्योरी की बात करें तो सबसे पहला आ जाता है डिमांड एनालिसिस एंड फोरकास्टिंग। समझ में आया नहीं आया सर? जल्दी बताइए सर, समझ में आया नहीं आया जल्दी बताइए सर। पहला पॉइंट जो है जबरदस्त तरीके से समझ में आया सर, बिल्कुल समझ में आया। सेकंड वाले पॉइंट पर आइए, सेकंड वाले पॉइंट पर आइए सर। सेकंड वाला पॉइंट क्या है sir? Production and cost analysis करते हैं, याद आ रहा है, ओहो ओहो, प्रोडक्शन एंड कॉस्ट एनालिसिस याद आ रहा है, मेरे को तो याद आ रहा है, तुमको याद आ रहा है? प्रोडक्शन एंड कॉस्ट एनालिसिस याद आ रहा है? हाँ sir, production and cost analysis की हम बात करते हैं। प्रोडक्शन और कॉस्ट का ऑलरेडी सर आपको चीजें पता है, उसके वाले चैप्टर में जो है पूरी डिटेल में हम बात करते हैं। प्रोडक्शन मतलब यूटिलिटी क्रिएट करना सर, यूटिलिटी क्रिएट करना ताकि सर उससे वांट सेटिस्फाई हो सर, उससे जो है हम कॉस्ट को सर मिनिमाइज करें। प्रोडक्शन से हम क्या कोशिश करते हैं सर, हम कॉस्ट को मिनिमाइज करें, मैक्सिमम जो है अपना प्रोडक्शन दें, ठीक है। प्रोडक्शन में ये एक चीज ध्यान रखते हैं। कॉस्ट में सर हम जो है चीजें अच्छी तरीके से प्रोड्यूस करें, क्वालिटी दें सर, हम साइज ऑफ प्लांट पे क्या लें, वेरिएबल क्या रहे, शॉर्ट रन लॉन्ग, ये सारी बातें करेंगे रे आगे चलकर हम बातें सारी करेंगे। करेंगे नहीं करेंगे सर? बिल्कुल करेंगे, कोई समस्या वाली बात नहीं, बिल्कुल समस्या वाली बात नहीं। सर थर्ड पॉइंट लिखिए सर, थर्ड पॉइंट लिखिए सर, थर्ड पॉइंट लिखिए आप सर, थर्ड पॉइंट लिखिए सर। क्या इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी हम किसमें देखते हैं? इन्वेंट्री मैनेजमेंट किसमें देखते हैं सर? इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी आप जो है हमको इकोनॉमिक्स में, बिजनेस इकोनॉमिक्स में माइक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है सर। वो, वो किसका पार्ट है सर? वो माइक्रो इकोनॉमिक्स की थ्योरी का पार्ट है कि आप, आपका जो इन्वेंट्री रखा हुआ है गोडाउन में, आप उसको भी जो है सही तरीके से बाइफरकेट करें, उसमें मिनिमाइज करें कॉस्ट सर, अलग-अलग तरीके से बाइफरकेट करें, रॉ मटेरियल को, फिनिश गुड्स को डब्ल्यूआईपी में करें, एबीसी एनालिसिस करें, सॉर्टिंग करें, उसके मॉडल्स बनाएं सर। क्या-क्या हम कर सकते हैं सर इसमें? हम सर बाइफरकेशन कर सकते हैं, किसमें? रॉ मटेरियल में, डब्ल्यूआईपी में, फिनिश गुड्स में सर आप क्या कर सकते हो? ये सर बाइफरकेट कर सकते हो, नहीं कर सकते हो? बाइफरकेट, हाँ सर बाइफरकेट कर सकते हैं, बाइफरकेट कर सकते हैं सर, बाइफरकेट कर सकते हैं सर। आप जो है एबीसी एनालिसिस से सर, एबीसी एनालिसिस से सर उसकी सॉर्टिंग कर सकते हो। क्या कर सकते हैं? एबीसी एनालिसिस से सर हम सॉर्टिंग कर सकते हैं, एबीसी एनालिसिस से हम सॉर्टिंग कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है? इन्वेंट्री मैनेजमेंट में आप ये काम कर पाओगे, कर पाओगे नहीं कर पाओगे सर? बिल्कुल कर पाएंगे सर, बिल्कुल कर पाएंगे, बिल्कुल कर पाएंगे। कर पाओगे नहीं कर पाओगे दोस्तों? बिल्कुल कर पाएंगे, बताइए, बिल्कुल कर पाएंगे सर, बिल्कुल कर पाएंगे। फोर्थ पॉइंट लिखिए सर, एवरीवन फोर्थ पॉइंट लिखेंगे सर। फोर्थ पॉइंट क्या लिखेंगे? फोर्थ पॉइंट क्या लिखेंगे सर? यहां पर हम मार्केट स्ट्रक्चर और प्राइसिंग पॉलिसी भी हम डिसाइड करते हैं। क्या करते हैं सर? मार्केट में क्या पॉलिसीज होनी चाहिए, मार्केट पॉलिसीज, मार्केट पॉलिसीज एंड मार्केट की पॉलिसीज एंड क्या डिसाइड करते हैं, प्राइसिंग पॉलिसीज। ओहो ओहो, क्या डिसाइड करते हो, प्राइसिंग पॉलिसीज करते हो नहीं करते हो? बिल्कुल कर करते हैं सर कि मार्केट में क्या पॉलिसीज चलेगी, क्या प्राइसिंग होनी चाहिए। अपन ने चैप्टर पढ़े हुए, याद आ रहा है तुमको मार्केट वाले, बात समझ में आ रहा है? मार्केट की पॉलिसीज, प्राइसिंग पॉलिसीज याद आ रही है नहीं आ रही है सर? मार्केट की पॉलिसीज, हम स्ट्रक्चर की बात करते थे, डिफरेंट फॉर्मेशंस की बात करते थे, परफेक्ट कंपटीशन, इंपरफेक्ट कंपटीशन, और वो सर वो मोनोपोली और वो सारी चीजें सर याद आ रही है मेरे को, प्राइस लाइन याद आ रही है सर, वो आप बताते थे और फिर वो आप कैसे प्राइस डिसाइड करेंगे वो बताते थे, और वो इंटर रिलेशन बताते थे डिमांड सप्लाई में सर वो इंक्रीज होता था, वो सर हम क्या किसमें बात करते थे सर? ये सारी हम माइक्रो में बात किया करते थे सर। हम एक और चीज की बात करते थे सर, हम रिसोर्स अलोकेशन की बात करते थे। रिसोर्स अलोकेशन की सर हमने कहाँ बात करी थी, याद आ रही है सर? रिसोर्स अलोकेशन की हम बात करेंगे, मतलब जिनने नहीं पढ़ रखा है वो पढ़ेंगे। रिसोर्स अलोकेशन की मैं बता दूं, हम बजट बनाते थे, याद आ रहा है? बजट बनाते थे रे भैया, बजट हम कंज्यूमर बिहेवियर वाले चैप्टर में भी बनाते थे, बनाते थे, हाँ बनाते थे, बजट बनाते थे, प्राइस लाइन बनाते थे सर। आप सर वो प्रोडक्शन वाले चैप्टर में भी थोड़ा थोड़ा याद आ रहा है, आइसोक्वांट, आइसो कर्व, प्रोडक्शन का इक्विलिब्रियम याद आ रहा है? बिल्कुल याद आ रहा है सर। इससे क्या होती थी, रिसोर्स का अलोकेशन होता था, रिसोर्स का बेस्ट यूटिलाइजेशन होता था, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होता था मेरे मित्रों। क्या होता था सर? ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होता था। ये सारी चीजें तुम इंटररिलेशन कर पाओगे इनका कब? ऑप्टिमम, जब पूरा कोर्स मेरे साथ एक बार पढ़ लोगे तो मजा अलग आएगा, सारी चीजें एकदम ऐसे फिंगर टिप में याद रहेगी और कहां क्या पढ़ा था सब कुछ ध्यान आएगा। बात समझ में आ रही है? बिल्कुल आ रही है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सर। हम इसमें सर पता है एक चीज और पढ़ते हैं सर, क्या पढ़ते हैं? थ्योरी ऑफ, ओहो ओहो सर, थ्योरी ऑफ कौन सा? Theory of capital and investment decision. अच्छा, theory of capital and investment decision, ये कहां पढ़ा हुआ है सर अपन ने? सर ये तो अपन ने माइक्रो में पढ़ा ही नहीं। अरे पढ़ा है ना मेरे बच्चे, कहां पढ़ा सर? याद आ रहा है? लॉन्ग रन कर्व कि कितना हमको प्राइस डिसाइड करनी चाहिए, कितना हमको जो है कब तक हमको सप्लाई करना चाहिए, जब तक आपका मार्जिनल कॉस्ट आपके रेवेन्यू तक मैच करे, जब तक हमको जो है बिहेवियर में काम करना है, इन्वेस्टमेंट करना है सर, हमको प्रोडक्शन करना है। बात समझ में आ रही है सर? हम प्रॉफिट एनालिसिस की भी बात करते हैं, कितना प्रॉफिट आएगा रे बच्चा। सर प्रॉफिट कैसे निकालते हो? प्रॉफिट एनालिसिस सर हम जब कॉस्ट की बात कर लेंगे, जब हम रेवेन्यू की बात कर लेंगे तो हम प्रॉफिट भी निकाल लेंगे, नहीं निकालेंगे सर? रेवेन्यू माइनस कॉस्ट तो प्रॉफिट होता है, बताइए। रेवेन्यू माइनस अगर हमने कॉस्ट कर दिया सर, यही तो हमारा प्रॉफिट होता है। ये कर पाओगे नहीं कर पाओगे सर? बिल्कुल कर पाएंगे सर। एट्थ पॉइंट भी लिखिए सर, एट्थ पॉइंट लिखिए सर, हम रिस्क एंड अनसर्टेनिटी एनालिसिस भी करते हैं sir. Risk and uncertainty analysis ये आपने कहां पढ़ाया था? रिस्क एंड अनसर्टेनिटी नहीं सर, ये तो आपने पढ़ाया ही नहीं, नहीं पढ़ाया सर, ये आपने छुड़वा दिया है, ये आपने जो है छुड़वा दिया है, मुझे याद है, आप छुड़वा देते हो चीजें, मुझे याद है। अरे भाई तुमको याद आ रहा है प्रोडक्शन वाला चैप्टर? प्रोडक्शन में सर हमने चार लोगों के बारे में बात करी थी, याद आ रहा है? बिजनेस वालों के, एम्प्लॉयमेंट वालों के, उसमें एंटरप्रेन्योर्स वालों के लिए बात करी थी, याद आ रहा है? एंटरप्रेन्योर्स वालों के लिए बात करी थी, एंटरप्रेन्योर में हमने बात करी थी रिस्क की, अनसर्टिनिटी की, भैया एंटरप्रेन्योर वाले क्या करेंगे, ये एंटरप्रेन्योरशिप वालों के लिए बहुत दिक्कत वाली बात है। याद आ रहा है नहीं आ रहा सर? बिल्कुल याद आ रहा है, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात है नहीं। बात समझ में आ रही है सर? ये चीजें हम सारी माइक्रो इकोनॉमिक्स थ्योरी में हम पढ़ते हैं और अच्छे से इनको जो है रिवाइज करते हैं। कैसा लगा रहे तुमको जो है अपना जो है चार्ट, नोट्स कैसा लगे रहे, एकदम सारी चीजें जो है तुमको समझ में आ रही नहीं आ रही है, झेप रही है नहीं झेप रही? सर बिल्कुल सर, देखो सर हमने इतने बेस्ट तरीके से चीजें बनाई कि सबको एक बार में जो है समझ में आएगी। ये सर एक बार स्क्रीनशॉट इसका अपने ग्रुप में भी डाल देना ताकि वो सारे बच्चों को भी लगे कि एक बार जाके ये सेशन देख लें, इतने अच्छे से उनका जो है पूरा समराइज हो जाएगा। लगभग लगभग अपना पहला चैप्टर जो है अंतिम सांसें ले रहा है, पूरा का पूरा चैप्टर जो है हमने बहुत अच्छी तरीके से, जो फॉलो कर रहे होंगे दूसरे नोट्स उनको पता होगा कि यार बहुत सारी चीजें थी इस चैप्टर में, लेकिन सर हमने बहुत अच्छी तरीके से जो इंपॉर्टेंट पिक करके चीजें यहाँ पर मसाला डाल के बना दी। बात समझ में आ रही है? जिसने जिसने पहला चैप्टर थोड़ा सा हल्का हल्का किया होगा उनका 90% जो है चीजें खत्म हो चुकी, जो दो चार मसाले वाली चीजें हैं उसका मैं अलग से जो है फॉर्मेशन कर दूंगा। तुमको जो है मजा आया नहीं आया चीजें बताइए। सर पूरा पूरा चैप्टर ऐसे पूरा चार्ट में रिवाइज हो जाता है। अरे तुमको क्या पता रे, तुम देखो तो सही, तुमको अभी पता ही क्या है, तुम तो अभी फाउंडेशन में हो ना। सर ऐसे मत बोलो, हम सीए पूरा करेंगे। अरे हाँ भाई तुमको बता रहा हूँ, देखो ऐसे पढ़ते हैं चीज़ों को, ऐसे चार्ट्स बनाते हैं, पूरे पूरे लेंदी चार्ट्स बनते हैं, मजा तब आता है जीवन में। ये देखो पूरे पूरे चार्ट्स ऐसे पढ़ाई करो टैक्सेशन की, बल्कि सब्जेक्ट्स की, और इतने शानदार तरीके से अपने चार्ट्स बन जाए तो मजा ही क्या है सर। ये देखो पीजीबीपी का भी हमने जो है पढ़ते हैं, ये इकोनॉमिक्स में भी बन-, बनवा दूंगा मैं तुमको, और वन तुमको नोट्स तो मैंने दे ही दिए हैं, उसको अच्छे से रिवाइज करोगे, वन शॉट देखोगे तो तुम्हारा यूं ही जो है पूरा का पूरा सब कुछ समराइज वे में चीजें खत्म हो जाएगी। होगी नहीं होगी सर? बिल्कुल होगी सर, बिल्कुल होगी, क्यों नहीं होगी बताइए। तो ये जो है फायदा होता है, ये फायदा होता है अगर आप सही तरीके से स्ट्रेटेजिकली स्मार्ट पढ़ाई करो तो। सर स्क्रीनशॉट लेना है, पोज दो। <laughs> अच्छा रुको, पोज देता हूँ। <laughs> पोज तो मैं दूंगा, पोज तो मैं दूंगा रे मेरे बच्चे। ये देखो पोज, ये पूरा चार्ट आ रहा है नहीं आ रहा है बताइए मेरे को। एक बार मेरे को स्क्रीन पर देखिए, देखने दीजिए। पहले इतना लेते हैं, पहले इतना लेते हैं ना, पहले इतना ले लेते हैं तो उनको भी तो समझ में आया कि हमने पढ़ा क्या है, पता चला उनको कीड़े मकोड़े दिखे स्क्रीन पर। नहीं बिल्कुल सर, ऐसे ऐसे पोज देते हैं। लो रे जल्दी स्क्रीनशॉट लो, मैं पो-, पोज कब तक दूंगा, पीडीएफ भी सेंड कर दूंगा मैं। ले लिया? ठीक है। ये स्कोप ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट का भी आप जो है ले सकते हो बाद में, अगर आपको लिखना हो तो फोटो वोटो ले लो, फोटो खींच लो, खींच लो, फोटो खींच लो, खींच लो। मस्तिष्क मजा आया नहीं आया सर? मस्तिष्क मजा आया नहीं आया सर? ठीक है।
ठीक है दोस्तों, इसको अच्छे से रिवाइज कर लो, चीजें लिख लो, इसके दो चार एमसीक्यू आ जाते हैं, फट्टे से मार्क्स लेंगे अपन फटाफट। ऐसे ही तो अपन एक एक बूंद का जो है उठा उठा के, एक एक चीजें उठा उठा के 95 प्लस बनाएंगे, 90 प्लस बनाएंगे, बनाएंगे नहीं बनाएंगे? जल्दी बताइए। How is the जोश बॉयज एंड गर्ल्स, जल्दी बताइए। पूरा का पूरा सर मैं आपको जो है पीडीएफ फॉर्मेट में भी दे दूंगा, चिंता करने वाली कोई बात है नहीं, चिंता करने वाली कोई बात है नहीं। और दिसंबर वाले बच्चों ट्वेंटी सेवेंथ से अपना सर अनअकैडमी पर, अनअकैडमी ऐप पर जो है सेशन स्टार्ट हो जाएगा। प्लस एंड आइकॉनिक वालों, प्लस एंड आइकॉनिक वालों चिंता ना करो, plus plus iconic, plus plus iconic sir सत्ताईस तारीख से आप जाके उस ऐप पर भी देख सकते हैं। Twenty seven, twenty seventh of April, twenty seventh of April मेरे दोस्तों, ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल से माहौल बदलने वाला है दिसंबर वालों का भी, दिसंबर वालों का भी, तो एकदम मजा आएगा। तो अगर Subscription लेने का सोच रहे हो तो टाइम से ले लियो, स्क्रीनशॉट उसका दे दियो। सर स्क्रीनशॉट कहाँ देना है? स्क्रीनशॉट देना है आपको मेरे Telegram पर, so that I can add you in the group. M P ninety nine code का उपयोग कर पाए तो एम पी नाइनटी नाइन का कोड यूज कर लेना। अगर नहीं भी किया हो कोड वगैरह का यूज और Subscription ले लिया हो तो मेरे को स्क्रीनशॉट जरूर दे दीजिएगा, so that I can add you in the group. ठीक है, प्लस एंड आइकॉनिक वाला इकोनॉमिक लिख दिया मैंने, बताओ देख रहे हो मैं कितना लगाव करता हूँ अपने सब्जेक्ट को, बताओ <laughs> मैंने इकोनॉमिक लिख दिया उसको यार, आइकॉनिक है वो, आइकॉनिक, आइकॉनिक, इकोनॉमिक लिख दिया रे भाई। प्लस एंड आइकॉनिक वालों twenty seventh April M P ninety nine code use कर लो, उसके पहले जो है चीजें अपनी जो है चीजें शुरुआत हो जाएगी। ठीक है, तो बाकी ये स्क्रीनशॉट वगैरह ले लो, मस्त जो है इसका प्रयोग करो और मस्त फोड़ो, तोड़ो फोड़ो। मुझे फीडबैक जरूर दीजिएगा और दिसंबर वालों को ब-, बताइएगा कि भाई जाओ, तुम्हारे लिए तो एकदम जो है शुरुआत से शुरू हो रही है चीजें, मत मिस करो, बाद में तुमको अलग ही मजा आएगा रिवीजन करने में। अपन रिवीजन कितना सुपर फास्ट करते बताइए, है ना। ठीक है, तो एक बार दिसंबर वालों के लिए भी एक मैसेज जो है ड्रॉप कर दीजिएगा, सो दैट मैं उनको फॉरवर्ड कर दूं कि भाई वो जाके एक बार देख ले, from your feedback they can get to know कि एक बार जाके देख लेना चाहिए। ठीक है, जब तक खुद का ध्यान रखो, खुद की सेवा करो, फिर दूसरों की भी सेवा करो, सबकी सेवा करो, खुश रहो, स्माइल रखो अपने फेस पर, पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ अपने किताबों के तरफ जाओ, तब वो आपको जो है एक्सेप्ट करेगी। ऐसा होता है कि ना मैं खड़े हो जाऊं ऐसे, ऐसे जो मैं खड़े हो जाऊं, ला किताबें मेरे को गले लगा ले, ऐसा कर सकता हो क्या? ऐसे ऐसा करके खड़े हो जाओ, नहीं अभी मेरे को तुम ही प्यार करो, मेरे को कुछ नहीं करना, ऐसा कर, कर सकता है। तुमको भी जो है ऐसे मस्त गले लगाना पड़ेगा, आ बेटा आ किताबें तेरे को आज मैं पढ़ता हूँ करके, है ना। नहीं सर वो तो दोनों तरफ से होता है, है कि नहीं होता है? <laughs> ठीक है, तो मस्त जाओ, किताबों पर टूट पड़ो दोस्तों, वो तुम्हारी है करके। ठीक है, अभी तो उसी से काम चलाना पड़ेगा, वही तुमको सीए बना पाएगी। तो जाओ मस्त पढ़ाई करो। ठीक है, और, अ, कोई भी दिक्कत परेशानी हो ग्रुप पर लिखिए और मस्त मजाक करिए। ताली एक हाथ से नहीं बजती, तो बजती है ना।
बज रही है यार, थोड़ा आवाज आ रहा है, तुमको आवाज आ रहा है कि नहीं आ रहा? और बजा लेते हैं बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे लोग बजा लेते हैं। Thank you so much sir, बहुत दिनों बाद आप, अ, की लाइव session अटेंड करें, बहुत मजा आया। <laughs> नहीं बज रही यार, सही बात नहीं होती, ऐसे ही बजती है, ऐसे ही तालियां बजा लो। चलो ठीक है, सबका ध्यान रखो, खुद का ध्यान रखो और ऐसे ही फोड़ो। Bye bye, take care, see you tomorrow.